हेलो दोस्तो मेरा नाम इसेस मलिक है इस वीडियो में हम लोग स्प्लिट होराइजन और राउटिंग लूप्स के बारे में डिस्कस करने वाले हैं देखें दोस्तों इस्प्लिट होराइजन जो है एक ऐसी टेक्निक होती है जिससे कि पहला राउटर दूसरे राउटर को वो इन्फोर्मेशन सेंड नहीं करता है जो कि दूसरे राउटर के दुआरा पहले ही फर्स राउटर को इन्फोर्मेशन सेंड की हुई होती है देखिए इसका सबसे best example है हमारा routing information क्योंकि routing information जो है एक router दूसरी router की routing table को update करता रहता है time to time की हमारे network के अंदर क्या-क्या changes हो रहे हैं इसका सबसे best example है split horizon का अब मालीजिये router 2 ने router 1 को कुछ ऐसी routing information share की जो उसके पास available है अब router 1 के पास जब वो information receive हो जाती है तो router 1 जो है router 2 को वो information send नहीं करता है जो router 2 ने router 1 को send की हुई होती है router 1 के वल उसी routing information को router 2 के साथ share करता है जो router 2 ने router 1 को send नहीं की होती है तो इसी को बोलते हैं हम लोग split horizon split horizon के द्वारा जब एक router दूसरी router को वो information send नहीं करता है जो पहले router ने दूसरी router को already share की हुई होती है तो इसे हमारे network की जो bandwidth है वो increase होती है क्योंकि unnecessary traffic जब travel नहीं करेगा network के अंदर तो obviously हमारे network की जो bandwidth है वो increase होती है तो यह होती है हमारी split horizon अगर simple से word में explain करूँ split horizon को split horizon जो है एक technique होती है जिसके द्वारा एक router दूसरे router को वो information send नहीं करता है जो दूसरे router ने first router को already send की हुई होती है ठीक है दोस्तों next आता है routing loops routing loop जो है पहला router दूसरे router को वो ही data packet send कर देता है जो दूसरे router ने पहले router को already send किया हुआ होता है जिससे की split horizon जो है हमारे network को protect करता है unnecessary bandwidth को consume करने से ठीक है दोस्तों तो simple से wording में routing loops जो है वो information होती है जो first router second router को already send कर चुका होता है और second router भी first router को same information से share करता है और इसी routing loops से protect करता है split horizon तो यह होता है दोस्तों split horizon and routing loops दोस्तों शोस्तों